पवन सिंह भोजपुरी के एक ऐसे दिग्गज अभिनेता है जिनका नाम ही काफ़ी है भोजपुरी इंडस्ट्री में ये बताने के लिए कि बंदे ने अभी तक नाम कमाया है, दौलत कमाई है, शोहरत कमाई है, लेकिन कई बार ये सारी चीज़ें उनके करियर में भी रुकावट बनी है। वो कहते हैं ना, अच्छा नाम, अच्छा फेम कभी-कभी लोगों के लिए मुसीबत बन जाता है। ठीक उसी तरह ये सारी चीज़ें पवन सिंह के लिए भी हुई। पवन सिंह के जीवन में ऐसे कई मोड़ आए जब पवन सिंह का विवादों से इतना गहरा नाता हुआ, ऐसा लगा कि पवन सिंह ने ये सारे विवाद अपने रुतबों से दबा दिए हैं। तो चलिए हम आज उन सारे विवादों की बात करेंगे जिनसे आज तक पवन सिंह का बहुत गहरा नाता रहा है। विवाद नंबर एक, जब पवन सिंह ने सानिया मिर्ज़ा पर गाना गाया, ये उनके करियर की शुरुआत थी और तभी पवन सिंह ने उन पर एक गाना गाया, सानिया कट नथुनिया जान मारे ले। भाई ये विवाद भी पवन सिंह के लाइफ में ऐसा जुड़ा कि उन्हें जेल तक की हवा खानी पड़ी, लेकिन बाद में ये विवाद अपने आप में ही सुलझा लिया गया सानिया मिर्ज़ा और पवन सिंह के द्वारा। हाँ, ये बात और है कि सानिया मिर्ज़ा ने कभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आकर इस बात की क्लियरिफिकेशन नहीं दी, लेकिन पवन सिंह ने ये बात की क्लियरिफिकेशन एक इंटरव्यू के दौरान ज़रूर दी थी कि उन्होंने सानिया मिर्ज़ा पे गाना गाया जो कि सानिया मिर्ज़ा को पसंद नहीं आया, लेकिन वो गाना उन्होंने उन्हें हर्ट करने के लिए नहीं गाया था। उनका कोई ऐसा इरादा नहीं था कि इससे सानिया मिर्ज़ा की इमेज खराब हो। ये सब कुछ ठीक था। ये कहीं ना कहीं विवाद उनके लाइफ के लिए बहुत ही बेहतरीन भी साबित हुआ। वो कहते हैं ना, गुड पब्लिसिटी और bad publicity, both of your favour. ये सब कुछ पवन सिंह के लिए बेनिफिट ही साबित हुआ। लेकिन आगे जो विवाद जुड़ने वाला था पवन सिंह से, वो तो भाई उनकी रातों की नींद और दिन का चैन उड़ाने वाला था। ये विवाद जुड़ा उनकी पर्सनल लाइफ से। अब भाई जब कोई बातें पर्सनल लाइफ से जुड़ती हैं तो वो कितनी विवादास्पद हो सकती हैं, आप इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 2014 में पवन सिंह की दिसंबर में शादी होती है और ठीक उसके तीन महीने बाद उनकी पत्नी नीलम ने सुसाइड कर ली। भाई वो भी उनके अंधेरी वाले घर में ही पंखे से लटक कर। बाद में ये सारा इल्ज़ाम पवन सिंह पर आया कि पवन सिंह ने ही अपनी पत्नी का मर्डर किया है, इस कत्ल में पवन सिंह का ही हाथ है। पुलिस की टीम भी जुट गई, लेकिन आखिरकार कुछ सामने नहीं आया।
कहा जाता है पवन सिंह ने अपने रुतबे के बल से इस चीज़ को दबा दिया, लेकिन सभी ने दबे जुबान में माना कि इस कत्ल के पीछे अगर किसी का हाथ है तो पवन सिंह का। लेकिन इस सुसाइड पर तब सबने अपनी चुप्पी साध ली जब पवन सिंह की भाभी यानी कि पूनम की बहन ने ये कहा कि इसके पीछे पवन सिंह का कोई हाथ नहीं है, क्योंकि पवन सिंह कुछ ज़्यादा ही बिजी रहते थे और नीलम ये चाहती थी कि उनकी शादीशुदा ज़िंदगी जो अभी-अभी शुरू हुई है उसके लिए पवन सिंह ज़्यादा से ज़्यादा समय दें। वैसे आपको बता दें कि पुलिस ने भी पवन सिंह को बरी कर दिया। आपको बता दें कि इस सुसाइड में ये पूरा जो कांड हुआ था इसमें पवन सिंह को पुलिस ने भी बरी कर दिया। सबूतों के अभाव में पवन सिंह बरी तो हो गए, लेकिन वो अपने विपक्षियों के निशाने पे चढ़ गए, क्योंकि भाई ये बहुत ही बड़ा मुद्दा पवन सिंह का उन्हें मिला था। वैसे कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि उस वक्त मोनालिसा और भोजपुरी की कई नई एक्ट्रेसेस के साथ एक साथ पवन सिंह के अफेयर चल रहे थे, जो कि उनकी पत्नी को नागवार गुजरा। वैसे भी बातें तो कई हुई, लेकिन कोई चीज़ें खुलकर सामने नहीं आई और ना ही कभी भी पवन सिंह ने इस पर अपनी राय रखी। पवन सिंह भी मीडिया को जब इंटरव्यू देते हैं तो एक शर्त पर कि वो इस मामले में कभी कोई बात नहीं करेंगे, यानी कि अपनी पहली शादी और अपनी वाइफ के सुसाइड कमिटमेंट के ऊपर वो मीडिया में कभी खुलकर नहीं बोलेंगे। ये सभी जानते थे कि पवन सिंह कभी अपना मुंह नहीं खोलेंगे। खैर आगे चलते हैं और बात करते हैं खेसारी और पवन सिंह के विवाद की। भाई खेसारी और पवन सिंह का विवाद जब शुरू हुआ तो किसी को लगा ही नहीं था कि ये विवाद इतना लंबा खिंचेगा। सभी को लगा था कि खेसारी लाल यादव तो इंडस्ट्री में नए हैं, पवन सिंह के रुतबे के आगे क्या बोलेंगे। लेकिन भाई खेसारी ने भी तो ईंट का जवाब पत्थर से दिया। खेसारी लाल यादव भी नहीं चुप बैठे, वो भी पवन सिंह के खिलाफ अपना मोर्चा खोल दिया। यहाँ पर हर एक बात आपको बता दें कि हर एक बात मीडिया के सामने आई और पहली बार खेसारी लाल यादव लगातार इस विवाद के चलते Facebook पे लाइव आकर कुछ यूट्यूब चैनलों के द्वारा इंटरव्यूज़ देकर अपना पक्ष क्लियर करते, तब अक्षरा के कहने पर पवन सिंह भी लाइव आए और उन लोगों को लताड़ लगाई जो अक्षरा के ऊपर गाना बना रहे थे। वैसे आपको बता दें, पहले aksharasingh Khesari Lal Yadav को डेट कर रही थी और इन दोनों ने अपने सहमति से, आपसी सहमति से अलग भी हुए थे, ये बात है। लेकिन खेसारी को ये बात नागवार गुजरी कि खेसारी का दामन छोड़ अक्षरा पवन सिंह के खेमे में चली गई हैं। वहाँ पर खेसारी अक्षरा को तंग करने लगे। ये सारी बातें अक्षरा को जरा भी रास नहीं आई। इस बात को लेकर उन्होंने पवन सिंह से खेसारी की शिकायत की और पवन सिंह ने भी अपना रुतबा दिखाते हुए खेसारी को बहुत कुछ कहा और बदले में खेसारी लाल यादव ने अक्षरा पर कई भद्दे गाने भी गवाए। लेकिन इन सब में खेसारी लाल यादव और पवन सिंह इस कदर दुश्मन बन गए कि ये दोनों ने तकरीबन तीन साल तक एक दूसरे का मुंह देखना पसंद नहीं किया। उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि भाई जिस इवेंट में खेसारी रहेंगे उस इवेंट में वो नहीं रहेंगे और जिस इवेंट में पवन रहेंगे उस इवेंट में खेसारी नहीं रहेंगे, जिस अवार्ड शो में खेसारी जाएंगे वहाँ पवन नहीं जाएंगे। यानी कि इतने टर्म एंड कंडीशन कि उस वक्त के जितने भी डायरेक्टर और प्रोड्यूसर थे सभी के नाक में दम हो गया। अब आपको बता दें उस वक्त भोजपुरी इंडस्ट्री दो खेमे में बट गई, एक पवन की तरफ से, एक खेसारी की तरफ से। खैर ये विवाद सुलझते सुलझते तब सुलझा जब पवन और अक्षरा का ब्रेकअप हुआ। आज खेसारी और पवन दोनों अच्छे दोस्त बताए जाते हैं। अब चलते हैं पवन सिंह के सबसे बड़े विवाद की तरफ। भाई अक्षरा सिंह और पवन सिंह का विवाद तो आप सभी को याद होगा। अक्षरा सिंह और पवन सिंह का विवाद तो इस कदर हुआ कि भाई सभी ने इस पर कुछ न कुछ कहा। यहाँ भी तब इंडस्ट्री दो खेमे में बढ़ गई, कुछ अक्षरा की तरफ आए और बाकी सारे पवन सिंह की तरफ चले गए। भाई यहाँ ये कहना गलत नहीं होगा कि भोजपुरी का हर बड़ा नाम इस वक्त पवन सिंह के साथ था। यहाँ तक कि आम्रपाली दुबे ने भी, यानी कि जो अक्षरा की बेस्ट फ्रेंड बनती हैं, उन्होंने भी पवन का ही साथ दिया, लेकिन खुलकर नहीं दिया, दिया तो उन्होंने पवन का ही साथ। आपको बता दें कि यहाँ अक्षरा ने पवन सिंह के खिलाफ मामला भी दर्ज कराया। ये कहा कि पवन सिंह ने उनके साथ फिजिकली असॉल्ट किया है। ये भी कहा कि उन्होंने पवन सिंह का बहुत साथ दिया है और ये भी कहा कि पवन सिंह को उन्होंने कई पैसे भी दिए हैं। ये भी कहा कि पवन सिंह ने उनके परिवार को और उन्हें जान से मारने की धमकी दी है और ये भी कहा कि अब हमारे बीच प्यार में कुछ नहीं रह गया है। भाई बहुत कुछ हुआ, तकरीबन एक से डेढ़ महीने तक ये मीडिया की सुर्खियां बना रहा, लेकिन यहाँ भी पवन सिंह का रुतबा इतना ज़्यादा था कि अक्षरा ने आखिरकार मामला शांत ही कर दिया। हाँ, ये बात और है कि लोगों ने इसके लिए अक्षरा को ही जिम्मेदार ठहराया। लोगों ने ये कहा कि जब अक्षरा पवन के खेमे में थी तब पवन सिंह उनसे पूछकर फिल्में किया करते थे, कौन सी हीरोइन होंगी, कौन से विलन होंगे, सारा कुछ तो अक्षरा ही डिसाइड करती थी। हाँ भाई, अगर अक्षरा ने पवन सिंह के लिए कुछ किया है तो पवन सिंह ने भी अक्षरा के लिए बहुत कुछ किया है। अक्षरा भी शराब पीकर कई बार पवन सिंह से लड़ाई झगड़े करते दिखती थी। इन दोनों में प्यार मोहब्बत की बातें तो कम, लड़ाइयाँ बहुत ज़्यादा होती थी। अक्षरा और पवन के इस झगड़े को भी नेशनल टेलीविज़न पे दिखाया गया। ऐसा लगा कि पवन सिंह की छवि अब बहुत धूमिल हो चुकी है, लेकिन फिर पवन सिंह अपने उसी रुतबे के साथ और इस बार भी पवन सिंह ने मीडिया के सामने कुछ नहीं कहा। जो हाल नीलम के साथ, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि जो पैतरा उन्होंने नीलम के साथ आजमाया था, ठीक वही पैतरा उन्होंने अक्षरा के साथ भी आजमाया। उन्होंने मीडिया के सामने कुछ नहीं कहा, कभी कुछ नहीं कहा। और ताज्जुब की बात यह है कि इस विवाद को लगभग धीरे धीरे एक साल होने आ गए, लेकिन आज भी पवन सिंह ने अपना पक्ष विपक्ष कुछ नहीं रखा। क्यों नहीं रखा? वो इसलिए कि उन्हें इस मामले में नहीं बोलना है, चाहे जो भी हो जाए नहीं बोलना है। अब बढ़ते हैं पांचवें विवाद की तरफ। ये विवाद तब का है जब पवन सिंह ने अपना कैरियर शुरू किया था। लोगों का ये कहना था कि पवन सिंह अपनी पॉपुलैरिटी के लिए अश्लीलता का सहारा लेते हैं, अश्लील गाने गाते हैं और जब सॉन्ग भी पिक्चराइजेशन होते हैं तो वो नाभि वाला जो सीन है पवन सिंह बेवजह करते हैं, जबकि ये किसी को भी पसंद नहीं है। लेकिन यहाँ तक कि आपको ये भी बता दें कि मधु शर्मा ने इस चीज़ का विरोध भी किया था। पवन सिंह के साथ वो फिल्मों में जब भी काम करती हैं, ये वाला उनका सिग्नेचर स्टेप वो बिल्कुल नहीं करती हैं, जबकि काजल राघवानी हो या फिर हो aksharasingh, सभी ने या आम्रपाली दुबे, इन सभी ने ये सिग्नेचर स्टेप किया है उनके साथ, लेकिन वो बिल्कुल नहीं करती। मधु शर्मा ने ये कहा कि ये सिग्नेचर स्टेप उन्हें वल्गर लगता है और वो नहीं चाहती कि इस तरह का सिग्नेचर स्टेप, चाहे वो जिसका भी हो, वो पवन हो, खेसारी हो या निरहुआ हो, किसी का भी हो, इस तरह का वल्गर वाला सिग्नेचर स्टेप वो बिल्कुल नहीं करेंगी। मधु शर्मा इकलौती ऐसी भोजपुरी की एक्ट्रेस हैं जिन्होंने पवन सिंह को बड़े ही प्यार से समझाया और उन्होंने ये कहा कि वो इस स्टेप में बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है। तो इन सब बातों को पवन सिंह ने माना भी। उनका कहना था कि जो हीरोइनें उनके साथ कंफर्टेबल होके करती हैं उनकी अलग बात है, मैं ये सारी चीज़ें कंफर्टेबल होकर नहीं कर सकती। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि पवन सिंह पर अश्लीलता का भी आरोप लगा है। लोगों का कहना है कि पवन सिंह अपने गानों को लेकर भले ही आज काफ़ी सिक्योर हो गए हों कि अश्लील ना हो, लेकिन पहले पवन सिंह अश्लील गाने गा चुके हैं, भोजपुरी में अश्लीलता फैला चुके हैं। अब भाई इस पर हम क्या कहें, क्योंकि ये सारे कुछ पवन सिंह के विवाद हैं जो कि एक लंबी फहरिस्त है। भाई अगर आदमी पॉपुलर हो, प्रसिद्ध हो, तो उसके साथ कुछ न कुछ तो विवाद जुड़ते हैं, फिर वो चाहे बॉलीवुड स्टार हो, साउथ के स्टार हो या फिर हो हमारे भोजपुरिया स्टार्स, सभी के साथ कुछ न कुछ विवाद ज़रूर जुड़ता है और ये इसमें कोई नई बात नहीं। किसी के साथ कम जुड़ता है, किसी के साथ ज़्यादा जुड़ता है। कोई अपनी ज़िंदगी में इन्हीं विवादों को लेकर तबाह हो जाता है तो कोई उभर कर नया सितारा बन जाता है। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।